हेलो दोस्तों, अगर आप भी एक मी का tv यूज़ कर रहे हो, Mi TV four A, four C, four X, forty three, thirty three, fifty five, sixty five, कोई सा भी अगर आप मॉडल यूज़ कर रहे हो, मेरे को आज आप एक चीज़ जरूर कंफर्म करना कमेंट्स बॉक्स में कि ये अपडेट क्या आपको मिला है। बेसिकली इसको अपडेट नहीं बोलेंगे हम। एक्चुअली मुझे दोस्तों एक नया ऑप्शन आज दिखा है अपने tv के अंदर में। सुबह तक जब मैं tv देख रहा था तब तक कुछ अपडेट नहीं था। tv को मैंने बंद किया, शाम को फिर जब चलाए तो मुझे नया ऑप्शन दिख गया है। मैंने जाके अपडेट्स वगैरह में देखे पर कोई सिस्टम अपडेट मुझे मैसेज नहीं मिला है, ना ही ये किसी ऐप अपडेट में अपडेट होने के बाद ये नया फीचर ऐड हुआ है। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिए, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन प्रेस करें। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि नया ऑप्शन आपको क्या दिखता है। तो सबसे पहले ही जब आपका होम पेज आता है, जहां पे आपका वाईफाई है, नोटिफिकेशन बार है, सेटिंग है, इसके साइड में आप देखोगे तो एक होम का आइकॉन बन के आ रहा है। पहले ये आइकॉन नहीं था, शायद आपके tv में भी ये ना हो, हो सकता है आ चुका हो आपके tv में। इसको जरूर नोटिस करिएगा कि वाईफाई के बगल में नोटिफिकेशन ये बार है, इसके बाद में ही आपको एक नया ऑप्शन मिलता है होम का। ये है क्या चीज़, इसके ऊपर अगर आप क्लिक करोगे तो जैसे आप प्रोफाइल अपने फ़ोन में बनाते हो, अलग-अलग बंदे की आप प्रोफाइल बना लो अपने फ़ोन में कि जब कोई बंदा दूसरा यूज़ करे तो उस प्रोफाइल को सिलेक्ट कर दो, तो उस प्रोफाइल में जो ऐप्स वगैरह अपडेट होती हैं वो सिर्फ उसको दिखती हैं। तो फिलहाल tv में क्या है, बाय डिफ़ॉल्ट आपको होम मिलेगा। इसके बाद अगर आप किड्स पे करोगे तो यहाँ पर क्या होगा, एक बार पूरा डेटा जो है फेच होगा, या उस हिसाब से बोल सकते हो पूरी सेटिंग एक बार चेंज हो जाएगी और किड्स सेक्शन में सिर्फ किड्स से ही रिलेटेड कंटेंट आपको दिखेंगे। क्योंकि जब आप मेन पेज पे रहते हो तो वहाँ पर काफ़ी सारे ऐसी मूवीज़ वगैरह दिख जाती हैं जो शायद किड्स के लिए ना सुटेबल हो। इस वजह से यहाँ पर ये अपडेट लाया गया है, पर पता नहीं ये सडनली अपडेट कैसे मिला है, क्योंकि पैचवाल 3.0 जब मैंने अपडेट किया था उसके बाद भी ये अपडेट नहीं मिला है। कुछ ऐप्स भी अपडेट किए उसके बाद भी नहीं मिला है, बट ये सडनली आज मुझे अभी शाम को मिल गया जब मैंने tv ऑन किया। इसके बाद में अभी यहाँ पर आप देख सकते हो कि सिर्फ किड्स का ही एक सेक्शन रह जा रहा है। खास करके अगर हम बात करें कि किड्स का जो सेक्शन है कैसे आ रहा है, तो यहाँ पे आप फिर से होम में जाओ और यहाँ पर आपको एक पासवर्ड एंटर करना होता है, ये आप बना सकते हो। तो यहाँ पे आप पासवर्ड एक बना लो। इसके बाद में क्या होगा, जब ये होम पे शिफ्ट हो जाएगा तो जो आपका यूआई है पैचवाल का, वहीं पे अगर आप जाते हो तो आप देखो यहाँ पर अगर आप जाओ तो आपको यहाँ पर होम, मूवीज, न्यूज़, किड्स, ये जो किड्स वाला ऑप्शन है यही सिर्फ ऑप्शन वहाँ पे फिल्टर हो जाता है। तो अगर आपके घर में किड्स हैं तो आप इसका यूज़ कर सकते हो। बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर सेट कर दो तो ऐसे कुछ और कंटेंट आपको नहीं देखने को मिलेंगे, सिर्फ किड्स से रिलेटेड मूवीज़ होंगी, कार्टून्स होंगे, वही सब आपको दिखेंगे। तो I think ये अब एक अच्छा ऑप्शन है, बट यहाँ पर अगर प्रोफाइल ऐड करने का ऑप्शन होता तो काफ़ी बेहतर होता। अगर यहाँ पर आप एक दो लोग की और प्रोफाइल ऐड कर सकते थे तो शायद ज़्यादा बेहतर होता, बट ये सडनली ऑप्शन मिला है। इसकी सेटिंग में भी एक अपडेट हुआ है। आप जैसे सेटिंग में जाओगे, यहाँ पर अगर आप स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है parental control.
इसके ऊपर अगर आप क्लिक करोगे सिर्फ आपको पासवर्ड चेंज करने का ऑप्शन मिलता है। हो सकता है फ्यूचर में ये अपडेट हो जाए, यहाँ पर और दो तीन प्रोफाइल आप ऐड कर पाओ, बट पता नहीं ये कैसे आया है। अगर आप लोगों को मिला है तो आप ज़रूर कमेंट करके बताइए। वैसे मैंने Xiaomi से पूछा है कि भैया ये अपडेट कैसे मिल गया सडनली से। अगर Xiaomi का कोई रिप्लाई आता है तो ज़रूर मैं अपने अगले वाले वीडियो में उसको अपडेट कर दूंगा कि कैसे आप भी इसको ले सकते हो। अगर ये किसी अपडेट के थ्रू आया है तो कैसे आपको मिलेगा इसके बारे में बताऊंगा। अगर ये ऐसे ही आ गया है तो फिर इसका कोई सोल्यूशन नहीं है। बस दोस्तों एक छोटा सा अपडेट था, शायद आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन प्रेस करें कुछ ऐसे ही लेटेस्ट न्यूज़ को देखने के लिए। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।
Music keeps me dancing.